ज्योतिष विज्ञान में पंचम भाव को हम शिक्षा भाव के रूप में, संतान भाव के रूप में, क्षमताओं के भाव के रूप में, संतान से सुख, आकस्मिक धन लाभ के भाव के रूप में भी जानते हैं, जहां के कारकाधिपति स्वयं देवगुरु बृहस्पति हो जाते हैं, जहां सहज ज्ञान की उपलब्धि है, ज्ञान के साथ में स्वयं को विवेक देने की ताकत है, वहां पर पंचम भाव की स्थितियां उजागर होने वाली होती है। और वहीं से विशेष बात आप देखें कि पंचम भाव से ही जो सातवां भाव हो जाता है वो एकादश भाव हो जाता है, जहां से जीवन के सारे ही लाभ देखे जाते हैं, जो कि अंतिम उपचय स्थान भी है। चतुर्थ भाव जहां माता भाव है तो वहीं पंचम भाव शिक्षा भाव है। व्यक्ति अपनी प्रथम स्वतंत्र सांस के साथ में इस धरा के ऊपर माँ के वात्सल्य को प्राप्त करता है और उसी वात्सल्य के साथ में चलता हुआ स्वयं को प्रथम आधार पर भाषाई सहज बोध भी देने वाला होता है। भाषाएं व्यक्ति के जीवन के साथ में चलती है, भाषाएं व्यक्ति के आचरण को दर्शाती है, भाषा विवेक के भीतर छुपे हुए स्नेह को सामने लेकर आती है। भाषा व्यक्ति की एक पहचान भी है। वो जहां गया, जिस आधार पर गया, उसने अपनी भाषा के साथ में कितना गर्व प्राप्त किया है, ये भी एक प्रमुख केंद्र बिंदु जीवन का रहता है। 14 सितंबर 2021 हिंदी दिवस की आप सभी को अनंत कोटि शुभकामनाएं। हम ज्योतिष विज्ञान के क्षेत्र के साथ में जुड़कर आपके सम्मुख यहाँ अपनी आराधना के साथ निरंतर आते रहे, किंतु जो स्नेह और दुलार इस विषय के साथ में आप सभी ने सौंपा, उसके साथ हमारी मातृभाषा, हमारी आराधना का एक निश्चल स्वरूप जो हिंदी के साथ में निरंतर चला, उसने भी उतना ही स्नेह हमें दिया, उतना ही वात्सल्य हमें दिया। जब व्यक्ति को शब्द का ज्ञान नहीं होता, जब व्यक्ति अपने अवचेतन से चेतन की यात्रा बहुत छोटी सी शुरुआती दिनों की उम्र में तय कर रहा होता है, वहाँ पर भी माँ के सहज शब्द लोरी के रूप में और पूरे प्रेम की मुग्धता के रूप में उसको मिलते हैं। व्यक्ति पहले कहीं सहज होता है, सहज होने के बाद में वहाँ अपनत्व की जागृति है, अपनत्व की जागृति के बाद में प्रेम है और प्रेम की पराकाष्ठा श्रद्धा के स्वरूप में आती है।
हिंदी भाषा हमारे लिए ऐसे ही श्रद्धा के स्वरूप के साथ में है। ये भाषा हमारे आचरण की अभिव्यक्ति है। ये भाषा हमारी गर्वोक्ति है। ये भाषा जब यहाँ उन्मुक्त कंठ से निकलती है और किसी व्यक्ति विशेष तक पहुँचती है तो ये बताती है कि हमारी दर्शन की थाती क्या रही है, हम किन पूर्वजों के साथ में यहाँ तक अपने सफ़र को तय करते हुए पहुँचे हैं, हमें क्या मिला, किस तरह से मिला। आप देखिए, प्रथम लिखेंगे तो स्थितियां प्र में अलग आएंगी, द्वितीय लिखेंगे तो एक मात्रा का आधार अलग होगा, तृतीय लिखेंगे तो वहां पर भी मात्रा का एक स्वरूप अलग तरीके से निकल कर आएगा। जैसा बोला गया उस तरह से लिखा गया और वो ही भाव निरंतर तौर के ऊपर सामने आए। जब ये स्थितियां आत्मसात होती है तो हम स्वयं को बहुत बेहतर तरीके से स्वयं के साथ में ही अभिव्यक्त करने में सक्षम हो पाते हैं। आज के इस युग के अंदर बच्चे भाषाएं सीखने की ओर जाते हैं। जो हम यहाँ स्वयं के साथ में एक आधार लेकर चलते हैं उसका रूप ये भी है कि बच्चे बहुत कुछ सीखें, किंतु हमारी मातृभाषा के साथ में वो जितना गहराई से जुड़ते हैं उतना ही स्वयं को आनंद दे पाते हैं और स्वयं की जो परिभाषा है, स्वयं का आधार है, वो वाणी के साथ में बहुत गहराई से झलकने वाला होता है। तो हम निरंतर ये प्रयास करें, हम निरंतर इस भाषा की आराधना और उपासना के साथ में चलें और ये भाषा हमारे लिए हमेशा प्रेरणा का माध्यम बनी रहे। ऐसी ही कामनाओं के साथ में एक बार पुनः इस पावन दिवस की आप सभी को शुभकामनाएं। हम यहाँ 14 सितंबर 2021 का dainik rashifal लेकर हाजिर हुए हैं। चंद्रमा सुबह सात बजकर चार मिनट के बाद से धनु राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्यदेव की स्थितियां सिंह राशि स्थान में चल रही है। भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष चलायमान है, तो वहीं ज्येष्ठा नक्षत्र की स्थितियां रहेंगी। मंगलवार रहेगा। साथ में ही हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। चंद्रमा नवम भाव के साथ में चलायमान है। जो भाग्य का सहयोग आपको लंबे समय से नहीं मिल पा रहा था, वहां पर एक सहजता आपके सम्मुख आएगी। कर्म को लेकर आप जो बारंबार विमुख हो रहे थे, एक चिंता घिरे हुई थी, उन घेरों से भी मुक्त होने का आधार यहाँ आपके लिए बन रहा है। वहीं यात्राएं सुबह के समय अंतराल के बाद में यहाँ पर गतिमान की जा सकती हैं। हायर एजुकेशन के साथ में जुड़े हुए कोई भी डिसीजन आगे बढ़ाने हैं, उस लिहाजा दोपहर के बाद का समय बेहद अच्छा है। आलस्य की प्रवृत्तियां दूर दूर तक भी नहीं है। ऊर्जा जो आपके भीतर है उसे आज गहराई से महसूस करने की आवश्यकताएं रहेंगी। तो वहीं जो आध्यात्मिक चिंतन है वो सहज बोध के साथ में उपलब्ध है और वहीं संतान पक्ष के साथ में जो जुड़ाव बढ़ना चाहिए वो भी यहाँ पर रहेगा। भूमि संबंधित कामकाज में किसी भी निर्णय की ओर आपको यदि एक कदम आगे बढ़ाना है वो चर्चाएं भी यहाँ पर की जा सकती है। नौकरी पेशा जीवन में ऐसे लोगों से दूर रहने का प्रयास कीजिएगा जो सिर्फ आलोचना में विश्वास रखते हैं और वहीं जो आप कह रहे हैं और जो आप कर रहे हैं उसमें समानता रहती है, तो ये दिवस महत्वपूर्ण सफलताओं की ओर लेकर जाने वाला रहेगा। वहीं वृषभ राशि, प्रथमतया रिसर्च संबंधी कामकाज में यह समय विशेष आपके लिए काफी हद तक बेहतरी लेकर आ रहा है। भीतर जो भी उहापोह चल रही थी, फ्रस्ट्रेशन के बेस बने हुए थे, आज एकांत में स्वयं के साथ में समय बिताइएगा, सॉल्यूशन साथ में जुड़ते चले जाएंगे। मेटल संबंधी कामकाज में किसी भी बड़े निवेश को यहाँ पर आपको अपनाने से बचना चाहिए, ये एक प्रमुख निवेदन। तो वहीं पारिवारिक जनों के साथ में यहाँ जो छोटे-छोटे मन मुटाव पनपे हुए थे उनको दूर रखने का और उनसे दूर रहने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा। शेयर मार्केट संबंधी निवेश में तीव्रगामी होकर बढ़ने से आपको यहाँ पर बचना चाहिए। तो वहीं यात्राएं आज टाली जाती हैं तो बेहतर है। इसी के साथ में इस बात को आप स्मृतियों में रखकर चलें कि वायु जनित विकार परेशान कर सकते हैं। खान पान पर नियंत्रण की ज़रूरत बनी हुई है और रचनात्मक कार्यों के साथ में आप एक अलग ओज के साथ में लोगों के सम्मुख आने वाले होंगे। व्यापारिक जीवन में यहाँ कोई भी नई स्ट्रेटजी को बनाकर चलना है या फिर कोई भी व्यक्ति व्यापार में लीकेज की पोजीशन को क्रिएट कर रहा था, उसको पहचानना, सहज भाव के साथ में समझाना, नहीं समझे तो कहीं ना कहीं अपने कामकाज से साइडलाइन करके पोजीशंस को आगे बढ़ाना। कई बार स्टर्न्स डिसीजन की रिक्वायरमेंट होती है। यह समय वैसे ही डिमांड आपसे कर रहा है और वहीं आपसे हम निवेदन करना चाहेंगे कि यहाँ छोटी-छोटी बातों के साथ में लोगों के साथ जो विद्रोह कामकाजी जीवन में निकल कर आते हैं उससे भी आप एक दूरी बनाकर रखने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा। ऋण देने और लेने से आज आपको संभलना चाहिए। वहीं मिथुन राशि, व्यापारिक जीवन के साथ आज जो एक लाभ की स्थिति का प्रभाव होना चाहिए वो चंद्रमा के साथ आपके लिए बना हुआ है। वहीं आत्मविश्वास जो पिछले 3 से 4 दिनों से साथ में नहीं था आज आप पुनः वहां काबिज होने वाले होंगे। स्वास्थ्य में सुधार की उम्मीद है। दोपहर के अंतराल के साथ में इस बात को अपनी स्मृतियों में बनाकर रखिएगा कि आपको यहाँ पर आलस्य से दूर रहना है। किसी भी कामकाज की पूर्णता आपको दिख रही है, सामने है, आप किसी के भरोसे छोड़ देते हैं और वहीं पर वो काम अटक जाता है। मन के भीतर निराशा आने लगती है, उसे संभलने की आवश्यकताएं हैं। व्यापारिक जीवन के साथ में ही पारिवारिक जीवन को भी भरपूर समय देने की आवश्यकता रहेंगी, अन्यथा एक पलड़े में लाभ हुआ, दूसरी स्थितियों के अंदर जो क्लैशेस निकल कर आए उसने दिन के स्वरूप को बिगाड़ कर रख दिया, उससे आपको संभलने की आवश्यकताएं हैं। प्रबंधन संबंधी कामकाज में ये समय विशेष आपके लिए बेहतरी लेकर आ रहा है। वहीं यदि आप आईटी फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, आप ये महसूस कर रहे हैं कि लोग आ रहे हैं, आपसे बेहतर पैकेज के साथ में चल रहे हैं और कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस में भी आप खुद को थोड़ा सा रुका हुआ और भटका हुआ महसूस कर रहे हैं, तो खुद को अपस्किल करने की रिक्वायरमेंट है। यह दिवस उस स्थिति के साथ में मंथन करने का है कि हम किस तरह से आगे एजुकेशन की पोजीशन को यहाँ पर अलग तरीके से मेंटेन करने की ओर जा सकते हैं। ये याद रखा जाए कि यात्रा संबंधी कामकाज में बेहद आसानी से आप यहाँ पर आगे बढ़ सकते हैं, तो वहीं पर शेयर मार्केट संबंधी निवेश भी बेहतरी के आधार को दर्शाने वाले रहेंगे। कर्क राशि, प्रथमतया स्वास्थ्य को लेकर यहाँ छोटी-छोटी बाधाओं से आपको मुक्त रहने का प्रयास करना चाहिए। आप जहाँ पर अपने खान-पान पर नियंत्रण रखने वाले हुए, वहीं पर जो एक तरह से प्रॉपर बेस के मेडिकेशन के साथ में चलना होता है, वहाँ पर भी आपने स्वयं को बढ़ाने का प्रयत्न किया। साथ ही साथ में एक महत्वपूर्ण बात और जो यहाँ निकल कर आती है वो ये भी है कि शारीरिक स्तर के ऊपर कोई भी इंडिकेशन आपको मिल रहा है, उसको पहचान कर काफ़ी हद तक स्वयं में जो परिवर्तन लेकर आने होते हैं रूटीन के साथ में, उनको भी ज़रूर आप अपनाइएगा। वहीं ऋण देने और लेने में सावधानी बरतने का प्रयास करें। किसी भी मेजर लेवल के इन्वेस्टमेंट की ओर आप जा रहे हैं, वहाँ पर भी द्रुतगामी गति से आपको बचने का पूरा पूरा प्रयास करना चाहिए। यह निवेदन करना चाहेंगे कि जो शत्रु पनपे हुए थे आज वो हावी नहीं है, किंतु मानसिक स्तर के ऊपर जो प्रभाव उन्होंने छोड़ा है, जितना जल्दी आज आप उससे दूर होंगे, स्वयं के लिए एक बेहतर आधार देने वाले होंगे। लेखन संबंधी कामकाज में मन के साथ में भटकाव आ सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग को चाहिए कि कुछ समय के लिए स्थितियों से डिटैच होकर पुनः अटैच होने की ओर आप जाइएगा। आपको लग रहा है कि शिक्षा में अभी मन नहीं है और कहीं ना कहीं भटकाव है, थोड़े से समय के लिए उस भटकाव पर ही ध्यान केंद्रित किया, वहां से लौट कर आए और शिक्षा की ओर बढ़ गए।
इस मूल मंत्र को अपने साथ अपनाएं। किसी भी रिलेशन के साथ में डिसाइसिव अप्रोच में आप चल रहे हैं, घर परिवार के सामने रिलेशन को रखना है, स्वयं तय नहीं कर पा रहे हैं, आज आप उस निर्णय की ओर स्वयं को बढ़ाने से बचिएगा। ये एक निवेदन है। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में यह समय विशेष आपके लिए बेहतरी लेकर आ रहा है। गृहस्थ जीवन के साथ जुड़ी हुई महिलाओं को यहाँ पति और संतान पक्ष के साथ सामंजस्य बिठाने में थोड़ी सी जद्दोजहद करनी पड़ सकती है, वहाँ आपकी भूमिका अहम रहेगी। वहीं सिंह राशि, सर्वप्रथम यहाँ आपकी क्षमताओं के साथ में वृद्धि बहुत गहराई से बनी हुई है। जो भी कार्य आपने हाथ में लिया अपनी पूरी ही ऊर्जा के साथ उसकी पूर्णता की ओर बढ़ रहे हैं। ये ताकत आपके साथ में रहेगी। मानसिक तनाव जो पिछले दो से तीन दिनों से बने हुए थे आकस्मिक स्तर के ऊपर कम होने वाले होंगे और वहां जब आप सुकून महसूस करते हैं तो अधिक कर्मशील होने की आवश्यकताएं हैं। हायर एजुकेशन हो या एजुकेशन का इनिशियल लेवल, एकाग्रता बहुत अच्छे से है। जो भी निवेश के माध्यम आप अपनाकर चलना चाहते हैं उसमें सुबह के अंतराल में निर्णय लेना काफ़ी हद तक बेहतर रहेगा। आपसे निवेदन है कि आप किसी भी व्यक्ति विशेष को कामकाजी जीवन में साथ में जोड़ना चाहते हैं, यहाँ एक बार इत्मीनान से उस व्यक्ति से चर्चा कीजिएगा। फैसिनेशन के बादलों को हटाकर जो स्पष्टता का अनंत आकाश होता है वो पंचम भावस्थ चंद्रमा की स्थितियों के साथ में मन के भीतर झलकता रहे। ये प्रयास आपको ज़रूर यहाँ पर करना चाहिए। तो वहीं जो भी जीवन के लाभ के सिरे होते हैं वहाँ आपकी कदमताल आगे बढ़ने वाली होगी। इस बात को भी अपने साथ में स्थापित करके रखने वाले आप ज़रूर रहें। खर्चों के ऊपर नियंत्रण करने का बहुत ज़्यादा प्रयास करना मन को व्यथित कर सकता है। ऐसी प्रवृत्तियों से भी आप थोड़ा सा दूर रहें। वहीं सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में किसी भी बड़े निर्णय की ओर आप जाना चाह रहे हैं, वहां पर बेहद आसानी से गतिमान हो सकते हैं। वहीं कन्या राशि, प्रमुखतया यहां आजीविका का कोई भी नया माध्यम आपको विकसित करना है या किसी भी कामकाज की छोटी सी शुरुआत भी करनी है, यहां आपको रुकना चाहिए। मन के भटकाव जब आपको केंद्रित होने नहीं दे रहे हों तो कई बार रुकना ही बेहतर है, यह निवेदन है। माता के स्वास्थ्य को लेकर ज़्यादा सावधानी बरतिएगा। यात्राएं आज टाली जाती हैं तो अच्छा है। आपके भीतर की ऊर्जा बहुत अच्छे से बनी हुई है।
किंतु उस ऊर्जा को चैनलाइज करने के अंदर काफ़ी हद तक जद्दोजहद करनी पड़ सकती है। निराशाओं के भाव आकस्मिक तौर पर आकर कामकाजी जीवन को एक नकारात्मक प्रभाव दे सकते हैं, उससे भी दूरी बनाकर रखने का प्रयास कीजिएगा। सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि जो आप यहाँ पर स्वयं के लिए कोई भी नई प्लानिंग कर चुके हैं, जहाँ मित्रों को या भाइयों को साथ में जोड़ना है, किसी और नियर बाई एक्विंटेंसेस के साथ में चल रहे पर्सन को साथ में जोड़ना है, तब भी आप ये याद रखें कि यहाँ निर्णय के अंदर थोड़ा सा धीमापन आप बनाकर रखने वाले रहेंगे। पिता के साथ कामकाज के अंदर नए अवसर उपलब्ध रह सकते हैं। किसी भी इंटरव्यू कॉल की ओर आपको जाना है, मन के भीतर के संदेह को सबसे पहले हटाने का प्रयास कीजिएगा। हम कई बार यहाँ परीक्षा से पहले परिणाम के बारे में सोचते हैं, किंतु सामने परीक्षा है, उसके बाद में परिणाम है, वो बाय डिफ़ॉल्ट अप्रोच है जो परीक्षा के माध्यम से निकल कर आनी है। इसलिए इंटरव्यू में सहज तौर पर जाएं, न ही ओवर कॉन्फिडेंट हों और न ही संकुचित हों। इन दोनों ही माध्यमों का बहुत गहराई से आप ख्याल रखिएगा। बैंकिंग संबंधी कामकाज में यह समय विशेष आपके लिए एक सिग्निफिकेंट अप्रोच में पॉजिटिविटी देता चला जा रहा है। वहीं तुला राशि, प्रथमतया पराक्रम में वृद्धि रहेगी। इसी के साथ जो कामकाजी क्षेत्र विशेष में आप उन्नति को लंबे समय से देखना चाह रहे थे, वो आज सामने आ सकती है। किसी इंटरव्यू की ओर आप गए थे, अब परिणाम आना है। वहीं पर व्यापारिक जीवन के अंदर किसी डील को फाइनलाइज करने के लिए आपने अपना ऑफर दे दिया है, अब वहां से एक जवाब की प्रतीक्षा है। आप वहां पॉजिटिव रहकर चल सकते हैं। आध्यात्मिक चिंतन गहराई से मौजूद है जो आपको सुकून और संतुष्टि के चरमोत्कर्ष की ओर लेकर जाने वाला रहेगा। यहाँ इस बात को अपने साथ बनाकर रखिएगा कि निवेश के किसी भी माध्यम से आपकी आजीविका चलती है। जैसे रियल एस्टेट संबंधी कामकाज हो गए, जहां दूसरे लोग निवेश करते हैं, आप मध्यस्थ की भूमिका के साथ में चलते हैं, आप सीधा शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, जहां से खुद के लिए बेटरमेंट लेकर आते हैं। ऐसी सारी ही प्रवृत्तियों में शुक्र प्रधान राशि के जातकों के लिए सहजता बनी हुई है। छोटी छोटी यात्राएं लाभ की ओर लेकर जा रही है। आईटी फील्ड संबंधी कामकाज में प्रोफाइल चेंज का अवसर आता है। कहीं पर भी आपको ये लगता है कि महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिल रही है, कैसे संभालेंगे, क्या करेंगे, अवचेतन से, सबकॉन्शियस से उन सारी स्थितियों को हटाकर निर्णय की ओर जाना और वहां पर सहर्ष स्वीकारोक्ति को रखना यह आपके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक रहेगा। निवेदन है कि यहाँ आप हनुमंत उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत करने वाले रहिएगा और वहीं ऋण देने और लेने से जो आप लंबे समय से संकुचित थे, यहाँ पर उतना संकुचित होने की आवश्यकता नहीं। बिजनेस के एक्सपांशन में जाना है, जिसके लिए कोई भी लोन आदि लेना है, आप वहाँ पर अपनी कदमताल को आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। किसी मित्र की मदद करनी है और वो भी अपने लिमिट के साथ में है, तो वहाँ पर भी आप कहीं पर संकुचित होने का प्रयास नहीं करें तो बेहतर ही है। वहीं वृश्चिक राशि, प्रथमतया यहाँ धनागमन की संभावनाएं बढ़ रही है। साथ ही साथ में जो आप आत्मविश्वास से लबरेज होकर चल रहे थे, लोगों को कन्विंस करने के अंदर एक अधिकार पूर्वक आधार के साथ आप चल रहे थे, वो और ज़्यादा बेटर फोल्ड की ओर जाने वाला रहेगा। यहाँ आपसे निवेदन है कि माता और पिता, वहीं गृहस्थ जीवन, संतान पक्ष, भाई, मित्र, अन्य सहयोगी, सबके साथ में दृष्टिकोण यहाँ प्रेम भरा रहे। कहीं पर भी किसी से भी ग्रजेस रहे हैं, कहीं पर भी किसी से भी कंप्लेंट्स रही है, कहीं पर भी किसी व्यक्ति के साथ हमारी कही गई बात के रिग्रेट रहे हैं, उन सभी से दूर रहने की आज आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। सहज भाव और समभाव अपनाकर चलने का प्रयास करें, किंतु जहां पर भी कामकाजी जीवन में आपको अपनी बात रखनी है, वहां ठोस स्थिति में रहें। शब्दों का चुनाव ऐसा हो कि अगले व्यक्ति को लगे कि हम किस मेंटल सेटअप के साथ में यहाँ पर है। ये ताकत अपनी बनाकर रखिएगा। बॉडी लैंग्वेज के साथ में जितनी पॉजिटिविटी आप दर्शाते हैं, उतना ही लोगों को और गहराई से आप कन्विंस करने वाले रहेंगे। और वहीं कन्विंस करने वाला शब्द उस समय हट जाता है जब हम अपनी बात के साथ में स्वयं एक कन्विक्शन के साथ में होते हैं। इस बात को स्मृतियों में रखें तो वहीं पूरे ही परिवार के साथ में सुबह सुबह के अंतराल में सुंदरकांड के पाठ की ओर आपको जरूर जाना चाहिए। वृश्चिक राशि के जातकों से निवेदन है कि आप रक्त संबंधी विकारों से स्वयं को सावधान करके चलने का प्रयास जरूर कीजिएगा। वहीं धनु राशि, प्रथमतया आपके आत्मविश्वास में आज वृद्धि रहेगी। जिन भी लोगों से मुलाकात टलती चली जा रही थी, आज वहां सहज प्रवृत्तियां सामने निकल कर आ सकती हैं। जिस स्थिति को लेकर आप संशय में थे, वहां स्पष्टता आ भी जाती है, तब भी ओवर कॉन्फिडेंस से बचिएगा। सुबह सुबह अनुशासित रहना पूरे ही दिवस में एक अलग सकारात्मक झलक को देने का आधार रहेगा। यहाँ एक मूल मंत्र अपने साथ में गहराई से अपना कर चलिएगा कि जो आप कह रहे हैं उसके साथ में स्वयं अड़िग हैं और वहीं किसी इंटरव्यू कॉल की ओर जा रहे हैं। लंबे समय से सक्रियता नहीं थी, यह समय विशेष आपके लिए पॉजिटिविटी का एक अलग लेवल लेकर आ रहा है, जिसको अपने साथ में रखने की आवश्यकताएं रहेंगी। गृहस्थ का सहयोग मौजूद है। संतान पक्ष की ओर से जो चिंताएं बनी हुई थी वो अपने चरम पर पहुंचती है और फिर समाधान लेकर आती है। ये प्रक्रियाएं यहाँ आपके सामने संभावित स्तर पर नजर आती हैं। वहीं इस बात को भी अपने साथ गहराई से लेकर चलने का प्रयास करें कि जो आप यहाँ पर इच्छा शक्ति के अभाव से जीवन के अंदर कहीं न कहीं एक विचलित करने वाला आधार देख रहे थे, उससे भी अब आप बाहर निकलते चले जा रहे हैं। प्रकृति के साथ में स्वयं को जोड़ने का प्रयास जरूर कीजिएगा। यात्राएं जो आप लंबे समय से टालकर चल रहे थे वहां पर पुनः गतिमान हुआ जा सकता है। इस बात को अपने साथ में अपनाकर रखें कि शेयर मार्केट संबंधी निवेश की ओर यहां पर आपको बढ़ने की प्रक्रियाओं के साथ में जुड़ना है, तब भी आप यहां एक कदम आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। इस बात पर भी गौर करने की आवश्यकता है कि बिजनेस पार्टनरशिप में लंबे समय से जो अवरोध चल रहे थे उनसे भी मुक्त होते आप चले जाएंगे। वहीं यदि हम मकर राशि की चर्चा करते हैं तो प्रथमतया आप ये देखिएगा कि जो लाभ की स्थितियां चल रही थी वहां थोड़ा सा ठहराव आ सकता है। इसी वजह से मन को आप विचलित नहीं करें या पोजीशंस को मेंटेन करने के लिए गलत निर्णय की ओर जाने से आप बचिएगा, ये एक निवेदन है। दूसरे आधार पर आप इस बात पर भी गौर करें कि इसी समय में जो आपकी वाणी में सहजता है वो कम होने वाले नहीं हो। कटुता आई, संबंधों के अंदर विच्छो आया और वहीं से परेशानियां सामने निकल कर आई। इस प्रवृत्ति से आजाद रहने की आवश्यकताएं पूर्णकालिक तौर के ऊपर आपके लिए रहेंगी। और यह निवेदन हम प्रमुख तौर पर आपसे करना चाह रहे हैं कि इस समय की गतिविधि के अंदर आपको कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में, ट्रांसपोर्ट या फिर टेक्निकल पोजीशंस के संबंधित कामकाज के अंदर बड़े निवेश के आधार से थोड़ा सा बचना चाहिए। शत्रु यहां पर हावी होने का प्रयास कर सकते हैं इनडायरेक्ट अप्रोच के अंदर, वहां से भी मानसिक स्तर के ऊपर आप एक स्पष्टता और स्थिरता बनाकर रखने का प्रयास जरूर कीजिएगा। वहीं मकर राशि के जातकों से हम निवेदन करना चाहेंगे कि मानसिक सुख की तलाश यहां सफलता के साथ में नहीं जोड़कर आज के कर्म के साथ में रहती है तो बेहतरी है। वहीं छोटी-छोटी चोटें जो घर परिवार के कामकाज के साथ में या फिर कोई और स्थिति के साथ में निकल कर आती हैं, उनसे भी थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत रहेगी। कामकाज करते समय आप और अधिक तल्लीनता के साथ में रहें और वहीं सावधानी नामक स्थिति को अपने साथ में अपनाने की जरूरत भी आपके लिए पूर्णकालिक तौर के ऊपर रहेगी।
मकर राशि के जातकों से निवेदन है कि यहाँ जो मित्रों से सहयोग आपको प्राप्त हो रहा है वहां किसी भी तरीके का संशय रखने का प्रयास नहीं करें। एग्रीकल्चर संबंधी कामकाज में यहाँ कोई भी निर्णय को अपने जीवन के भीतर जोड़कर चलना है, आप सहजता से गतिमान हो सकते हैं। वहीं कुंभ राशि, प्रथमतया जो लाभ की स्थितियां लंबे समय से आपके लिए अटकी हुई थी, भटकाव था, वहां तीव्रता सामने निकल कर आ सकती है। यहां किसी भी इंटरव्यू कॉल की अप्रोच आपके सामने निकल कर आती है। इसी समय के साथ में आप स्वयं को किसी व्यक्ति विशेष के साथ में जोड़ना चाहते हैं, वो निर्णय आसानी से ले सकते हैं। एजुकेशन की लाइन के साथ में आपकी बिजनेस की पोजीशन जुड़ी हुई है, तब भी यहां बड़े निर्णय सहजता के भाव को लेकर आने वाले रहेंगे। शनिदेव प्रधान राशि के जातकों से हम निवेदन करना चाहेंगे कि वायु जनित विकारों से आप सावधान रहें। वहीं दोपहर के समय जो आलस्य कई बार निकल कर आता है या छोटी सी निराशा मिली उसकी वजह से मन के भीतर भटकाव निकल कर आता है, उससे भी आप एक दूरी बनाकर रखिएगा। यहां ऊर्जा का केंद्र बिंदु जो भीतर स्थापित है उसको कामकाज के अंदर लेकर आने की जरूरत रहेगी। क्या होगा, कैसे होगा, यहां हम महीने के मध्य प्रवास काल के साथ में अब आगे बढ़ने की तैयारियों के साथ में आ चुके हैं, तो कहां पहुंचेंगे? इन सारी ही गतिविधियों से दूर रहकर जो आज आपका फोकस है वो कामकाज के ऊपर लगा रहता है, तो बेहतर से बेहतर परिणाम जीवन के भीतर जुड़ने वाले होंगे। यहां शनिदेव प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि रिसर्च संबंधी कामकाज में जो बेटरमेंट आप देख रहे थे उसके साथ में जरूर चलिएगा। और वहीं ये निवेदन भी प्रमुख तौर पर है कि जो गृहस्थ का सहयोग आपको यहां पर इतना अच्छे से प्राप्त हो रहा है, वहां पर भी अपनी कृतज्ञता के भाव को अपनाकर चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहने वाली होंगी। वहीं मीन राशि, प्रमुखतया आप इस बात पर गौर करें कि जो कामकाजी जीवन में टास्क आपको मिल रही है उसको पूरे तरीके से अपने जीवन में अपनाकर चलने का प्रयास करें। दूसरे आधार पर आप ये भी देखें कि मानसिक सुख की स्थितियों में जो वृद्धि है वो आपको और अधिक कर्मशील करने वाली हो। संशय जो नौकरी पेशा जीवन में या व्यापार में बने हुए थे कि आज किस तरह के निर्णय सामने आने हैं, फाइनेंशियल बर्डन है जो आपके अंदर बारंबार ले ऑफ के बारे में सुन रहे हैं, उन सारी स्थितियों से मुक्त होकर जब आप स्वयं के लिए यहाँ पॉजिटिव इंडिकेशंस को देखने वाले होंगे तो मन यहाँ और अधिक निर्मल होता चला जाएगा। इसी के साथ मस्क्यूलर पेन संबंधी समस्याओं से स्वयं को काफी हद तक आपको दूर रखने की आवश्यकताएं हैं। ये निवेदन प्रमुख तौर पर आपसे करना चाह रहे हैं कि मेटल संबंधी कामकाज में कोई भी निवेश की प्रक्रिया को आपको अपनाकर चलना है, वहां पर भी सहज भाव के साथ में आप चलते चले जाइएगा। वहीं मीन राशि के जातकों के लिए पिता के साथ कामकाज में सहजता निकल कर आ सकती है। जो संबंध बहुत पहले पीछे छूट गए थे वहां पुनः जुड़ाव की प्रक्रियाएं जब आपको मिलने वाली हो तो आप वहां पर अपने लिए और ज़्यादा अपनत्व का भाव लेकर चलने वाले रहें। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज, वहीं पर कोई भी ऐसा कार्य जो कि एक्सपोर्ट के साथ में जुड़ा होता है, वहां पर भी आज आपको बड़े निर्णय लेने पड़ सकते हैं, जिसके अंदर बिल्कुल प्रिसाइज अप्रोच में आप चलने का प्रयास करें। यहाँ निवेदन है कि जो आप प्राणायाम संबंधी आधार को अपने जीवन में लेकर चल रहे हैं या शारीरिक स्तर के ऊपर कोई भी और सुधार की प्रक्रिया को लेकर चल रहे हैं, उसमें और ज़्यादा अच्छे से संलग्न होने का प्रयास आप करते चले जाइएगा। हायर एजुकेशन हो या फिर एजुकेशन, जो भी निर्णय आप यहाँ पर लेंगे एक विजय के स्वरूप को स्थापित करने वाले रहेंगे। स्टार्टअप संबंधी प्रक्रियाओं में भी यहाँ गतिमान हुआ जा सकता है। तो ये था 14 सितंबर 2021 का dainik rashifal. पुनः हिंदी दिवस की बारंबार शुभकामनाएं।